Hello Friends, Welcome to your channel, Kat is Soni and this is Soni Singh Friends, आपसे मैंने एक Promise किया था कि Practical Examination में किस तरह के Question पूछे जाते हैं Why Why मैं आपसे किस तरह के Question पूछे जाते हैं, वो Question में आप लोग लिए ले करके जरूर आऊंगी तो आज मैंने आपका अपना Promise पूरा किया है, आज मैं आपको वो सारे Question लेकर आई हूँ जो Practical Examination में External के दुआरा जो है पूछे जाते हैं, जिसको हम Why Why भी बोलते हैं चली देखिए, Why Why में Question कैसे पूछे जाते हैं, ये एकदम डीटेल में आज आपको मैं बताऊंगी और ये सारे Question अगर आप कर लेते हो, तो आपको कहीं से कोई Question करने की जरूरत नहीं है सबसे पहले Practice Teaching Come School Internship आपको School Internship के बारे में Question किया जाएगा, कि जो आपको एक महने के ट्रेनिंग पर भेजा गया था, उसमें आपको कैसा लगा क्या आपने फिल किया, किस तरह से, आपने क्या mistakes किया, आपके teachers ने क्या feedback दिये है दूसरा जो Question कर सकता है, Micro Teaching जो मैं हमेशा बताती हूँ, Micro Teaching क्या है, किसे कहते ही इसके बारे में फिर उसके बाद जो आपने Lesson बनाया है, जो आपके Lesson प्लान है, उसको डिसकस किया जाएगा, जो कि आपके Practical Copy में रहेंगे, उसको बताया जाएगा कुछ Lesson को Demonstrate करने के लिए बोला जा सकता है, वो Question कर सकता है, कि अच्छा ये आपने लिखा है, तो ऐसके क्यों लिखा है, उसके बारे में बताये Teaching ads के बार में पूचेगा Teaching ads आप कैसे बनाते हो या फिर आप कैसे बनाओगे Teaching ads क्या होता है? ये भी पूच सकता है फिर पूचेगा Field trip क्या होता है? बचों को जो हम पढ़ाने के लिए Study Tour पे ले जाते हैं बाहर भुमाने ले जाते हैं उनको समझाने के लिए ले जाते हैं, दिखाने के लिए ले जाते हैं, रियल लाइफ से मिलाने ले जाते हैं, वो क्या होता है, यह आप से पूछेगा. Field work with community based programs, ऐसे ऐसे प्रोग्राम्जंज जो की community based हो, जिसमें की जैसे की सवक्षता विवान हो गया, आपने आप स्कूल के आसपास, या फिर वहां की जगों का बच्चों के द्वारा सवक्षता के बारे में आपने जांग रूता फैलाई, बच्चों ने थोरह बहुद सफाई की तो ये सारी चीज़े जो है प्रोग्राम में जो है क्या होता है फिल्ड व्क प्रोग्राम क्या होता ये पूछेगा तो आप इसको इस तरह से अंसर करोगे Community Living Camp, SUPW सारी हाँ SUPW है उसी में है, H नमर में, 9 में Community Living Camp आप ऐसे camp के बारे में क्या जानते हैं जो community living है जो कि हम अपने संप्रदाय में हम अपने community के साथ रहते हैं वो ऐसा camp करवाय जाए जिसमें कि कैसे बच्चे बच्चे को help करते हैं किसी के needs में काम आना क्या होता है फिर है preparation of achievement test, achievement test के बारे में पूछा जाएगा जो बच्चे जो examination देते हैं या फिर उसके बारे में हम पता करते हैं कि बच्चे ने कैसा exam दिया है तो achievement test कैसे होता है physical education lesson plan जो आपका lesson plan रहेगा उसको देखा जाएगा उससे question किया जाएगा फिर उसके बाद है practice teaching come school internship, internship से related question रहेगा, teaching practice क्या है, क्या purpose है, आप क्यों teaching में आए वो, आपका purpose क्या है, वो पूछा जाएगा आपको क्या benefit मिला जो teaching आपने internship किया उसको लेकर के, तो ये सारी चीजे जो है आपसे पूछी जाएगी, देखे मैं बहुत सारे question आप लोग के लेकर आई हूँ, ये सारे question कर लोगे ना, तो आपको कहीं भी कुछ भी करने की ज़रत नहीं रहेगी, जैसे micro teaching का देखिए, क् who invented the technique of micro teaching, ये भी question हो सकता है, micro teaching के ओपर देखे 10 question इस तरह के पूछे जाएगे, discussion lesson के बारे में ये पूछा जाएगा question, तो हर एक topic को जो है मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया, so friends अगर आप इतने सारे questions कर लेते हो, वाइवा में आपको external full marks दे करके जाएगा, what do you mean by audio visual ads, ये क्या है, इस पर video जो है हमारे channel पर आपको मिल जाएगा, तो इस तरह के सारे questions, field trip क्या है, study tour क्या है, इसमें किस तरह के questions पूछे जाएगे, ये देखे, तो इस तरह से ये सारे questions मैं आप लोग ले लेकर आई हूँ, इस सारे questions करके जाएगे, फिर आपको कोई tension लेने की जोरत नहीं है, वाईवा को लेकर के external का डर आपके मन में नहीं होगा, external आपसे डरेगा, so ये जो question था, मेरे पास हजारों question आया थे, क्योंकि अब examination आ रहा है, तो students को tension हूई थी, तो इसके लिए मैं आपको अपना promise में पूरा की हूँ, और आज लेकर आई हूँ so friends फिर मिलूंगी आपसे, till then have a nice day